विद्यार्थियों, आप सभी का मैं अपने YouTube channel पर स्वागत करता हूँ। जैसा आप सभी को मालूम है कि हमने Basics of Physics के Unit-1 के लिए पहला वीडियो आपके सामने दे रखा है। अब बचे हुए Unit-1 के पोर्शंस पर हम चर्चा को आज आगे बढ़ाएँगे। पहले वीडियो में हमने यूनिट एंड डायमेंशंस टॉपिक को कवर किया। दूसरे वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि motion of planet, Kepler's law से संबंधित फोर्स, मोमेंटम, इस तरह से जो क्वेश्चंस बन सकते हैं उनको कवर करें। तो चलिए अपनी शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 से और जानते हैं कि क्या क्वेश्चन नंबर 13 आपसे कह रहा है। तो आपसे क्वेश्चन नंबर 13 कहता है कि a body freely falling towards earth falls with. अगर कोई बॉडी मूव, अ, अर्थ की ओर फ्रीली गिर रही है तो उसमें क्या यूनिफॉर्म होता है। तो आपको मालूम है वेलोसिटी बदलती है, स्पीड बदलता है, केवल एक्सेलरेशन जो होता है वो यूनिफॉर्म होता है। तो क्वेश्चन नंबर 13 का ऑप्शन बी जो है वो राइट ऑप्शन है। Question number 14, Kepler's law of planetary motion states that. तो आपको मालूम है केपलर्स लॉ के तीन लॉज हैं, जिसमें से थर्ड लॉ साफ तौर पर बताता है कि सेमी मेजर एक्सिस और टाइम पीरियड के बीच में क्या रिलेशन होता है। तो आपको ये याद होना चाहिए कि सेमी मेजर एक्सिस का whole cube proportional to time period का होल स्क्वायर, क्योंकि अगर आपको ये याद है तो सिंबल से आप कभी भी घबराएँगे नहीं, नहीं तो अगर आपको ये याद है A cube proportional to D square तो कहीं सिंबल ए बदल गया तो परेशानी होगी। इसलिए हरदम बेसिक चीज़ों को याद रखना चाहिए। इस तरह से अगर आप यहाँ देखेंगे तो R cube proportional to T square सही होगा, क्योंकि ऑप्शन डी है, तो option D is right option. Question number 15, a biker travels from A to B at speed of 40 kilometre per hours and return back to the speed of 60 kilometre per hour. The average speed for the whole journey is. एक बाइकर है जो 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहा है, 60 किलोमीटर पर आवर स्पीड से आ रहा है, तो इस स्पीड तरह से उसकी जर्नी की एवरेज स्पीड क्या होगी। तो 40 प्लस 60 that is 100 और बाई 2 कर दीजिए, एवरेज वैल्यू मिल जाएगी 50 kilometre per hour. That is right option is option A. Question number 16, a car is in motion along a straight path. The equation of motion is S is equal to 2t cube plus 4t square plus 12t. The velocity of car at start and acceleration at t is equal to 1 r. S is in meter and t is in second. तो S और t की यूनिट इसलिए दिया गया ताकि आप एक्सेलरेशन और वेलोसिटी की यूनिट को लिख सके। और इस तरह से आपके सामने डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन दिया गया है two T cube plus four T square plus twelve T. और आपको मालूम है rate of change of displacement होता है वेलोसिटी, और एक बार और वेलोसिटी को टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो हो जाएगा एक्सीलरेशन। इस तरह से आपको नोट में मैंने दिखा रखा है और आप जो एक बार डिफ्रेंशिएट करके यस को जो आया वो वेलोसिटी दे देगा और दोबारा जो आया वेलोसिटी को एक बार और टी के रिस्पेक्ट में, that is yes को दो बार टी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करके वो दे देगा एक्सीलरेशन। अब जो आया उसमें टी का मान एक रख दीजिए, टाइम को वन रख दीजिए, तो आपके सामने आंसर आ जाएगा। That is velocity 12 metre per second and acceleration 20 metre per second square. Therefore the right option is option B. Question number 16 का option B right option. 17, a body of 3 kg is moving with acceleration of 3 meter per second square. The rate of change of momentum will be. This is a very tricky question. अगर आपको ये याद है बेसिक लाइन कि rate of change of momentum force होता है, तो तुरंत आप इस क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर 20 सेकंड के अंदर में दे देंगे, क्योंकि आपको दिख रहा है मास दिख रहा है, एक्सेलरेशन दिख रहा है, मास दिया गया है 3 के जी, एक्सेलरेशन दिया गया है 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो F is equal to M A, तो 9 K G metre per second square. तो क्वेश्चन नंबर 17 का सही ऑप्शन जो है वो है ऑप्शन सी, तो option C is right option. Question number 18, two bodies of mass 4 metre and 16 metre are moving with same kinetic energy, the ratio of their linear momentum will be. तो लीनियर मोमेंटम चूंकि हमको याद होना चाहिए मास इंटू वेलोसिटी होता है, और मास हमको दिए गए हैं एम वन एम टू की वैल्यू, एम वन दिया गया है फोर एम, एम टू दिया गया है सिक्सटीन एम, लेकिन जब तक वेलोसिटी आएगी नहीं, रिलेशन या तो we one we to का मिले तभी हम मोमेंटम के रेशियोज पर चर्चा कर पाएंगे। तो कैसे इस ओर बढ़ा जाए, तो आपको एनर्जी से बढ़ने का रास्ता मिलता है। आपको मालूम है कि अगर कोई बॉडी जो है मूव कर रही है तो that is उसकी एनर्जी जो होगी वो काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में होगी। काइनेटिक एनर्जी होता है हाफ एम बी स्क्वायर, और आपने जैसा देखा है यहाँ कहा गया कि दोनों बॉडीज़ की एनर्जी सेम है काइनेटिक एनर्जी, इसका मतलब है half M one V one square is equal to half M two V two square दिया गया है। और यहाँ से आप देख सकते हैं नोट में मैंने आपको we one we to के बीच का रिलेशन दिखा दिया है। और उसके बाद आप लीनियर मोमेंटम के रेशियोज़ को लिख देंगे M one V one upon M two V two, दोनों से we one we to की वैल्यू रख दिया गया, टू बाई थ्री आ गया आंसर। इस तरह से क्वेश्चन नंबर 18 का राइट ऑप्शन है option C. Question number 19, energy stored in the spring of a watch is, energy stored in the spring of a watch is, तो जो एनर्जी स्टोर होगा वो किस रूप में होगा, तो आपको मालूम है पोटेंशियल एनर्जी के रूप में होगा। तो क्वेश्चन नंबर 19 का सही ऑप्शन है option B. 20, the a ball is thrown vertically upwards, the velocity time graph will be. अगर एक बॉल है जिसको आपने वर्टिकली अपवर्ड फेंका है तो उसकी वेलोसिटी और टाइम का ग्राफ क्या होगा, तो ये आपको अच्छे से मालूम है। वेलोसिटी टाइम के साथ किस तरह से वेरी करता है, तो वेलोसिटी टाइम के साथ स्ट्रेट वे में वेरी करता है। तो जो right option is option A, straight line.
Question number 21, a force vector F is equal to three I cap plus three J cap plus K cap displaces a body through a distance of d, two I cap J cap plus K cap, the work done is, तो आपको मालूम है W is equal to vector F dot vector D, क्योंकि दोनों आप देख रहे हैं वेक्टर फॉर्म में फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दिया गया है, तो आपको डॉट प्रोडक्ट में लेना पड़ेगा। और डॉट प्रोडक्ट में आपको मालूम है I dot I क्या होता है वन, I dot J क्या होता है जीरो, I dot के क्या होता है जीरो। इसका मतलब है दोनों का डॉट प्रोडक्ट ले लीजिए, तो two multiplied by three that is three I, और टू आई मल्टीप्लाई होगा सिक्स हो गया, जे और जे मल्टीप्लाई होकर वन हो गया that is three हो गया, के के मल्टीप्लाई होकर वन हो गया, तो six plus three plus one that is ten आ गया। इस तरह से आपको मालूम हो गया टेन यूनिट्स। ओके, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट ऑप्शन है option B. When milk is churned cream gets separated due to, ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन आप जानते हैं, सेंट्रीफ्यूगल और सेंट्रीपेटल फोर्स पढ़ाते समय कहा है कि अगर किसी, अ, दूध को आप मंथन करते हैं तो किस कारण से जो उस पर आप कह सकते हैं क्रीम होता है वह किनारे पर इकट्ठा होता हुआ चला जाता है, तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण से। तो क्वेश्चन नंबर बी का राइट ऑप्शन है option C. Next question number 23, when a particle moves with constant speed along a circular path, तो no force acts on it, its velocity remains constant, no work is done on it, particle has no acceleration. कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो क्वेश्चन नंबर, चूंकि आप देख रहे हैं कि विथ कांस्टेंट स्पीड चल रहा है तो स्पीड कांस्टेंट है, इसका मतलब rate of change of velocity क्या होगी, ज़ीरो होगी। और rate of change of velocity अगर ज़ीरो होगी तो आप जानते हैं एक्सेलरेशन जीरो, एक्सेलरेशन जीरो तो वर्क जीरो। इस तरह से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड का राइट ऑप्शन है option C, no work is done on it. Detail बातें आपको हिंट पे मैंने दे रखा है। Question number 24, the planet which is called as earth twin is, कौन सा प्लेनेट अर्थ का ट्विन मतलब कहा जाता है कि जुड़वा कहा जाता है, तो वेनस। इसमें कोई ये तब तो बहुत कॉमन प्रश्न है, तो क्वेश्चन नंबर 24 का राइट ऑप्शन है option B Venus. Twenty fifth, motion of planets around sun is in a, जो सन के चारों तरफ प्लैनेट्स परिक्रमा करते हैं उसका पाथ कौन सा होता है, तो जाहिर तौर पर आपको मालूम है केपलर्स लॉ बता चुका है पहला ही लॉ के रूप में कि जो पाथ होता है वो इलिप्टिकल होता है। तो right option is option D, elliptical path. Question number 26, escape velocity of a body from earth is about, अर्थ के कक्षा से कोई भी बाहर कब भाग जाएगा, उसकी उस जिस वेलोसिटी से वो मूव करे वो उसे एस्केप वेलोसिटी कहते हैं। और एस्केप वेलोसिटी का मान आपको याद होना चाहिए 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ का राइट ऑप्शन है option B. Question number 27, time period of a geostationary satellite is. तो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट की परिभाषा ही होती है कि geostationary satellite is the satellite whose time period is equal to the time period of earth, rotation of earth, that is 24 hours. इस तरह से आप पाएंगे कि 27 क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है option C 24 hours. Question number 28, if due to some reason the earth loses its gravity then for a body. अगर किसी कारण से अर्थ अपनी ग्रेविटी को लॉस करने लगे तो क्या होगा? तो आपको मालूम है ग्रेविटी का मतलब क्या हुआ, तो मास होता है केवल यम, लेकिन वेट क्या होता है एम जी, और जी क्या है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की बात करते हैं आप। तो अगर ग्रेविटी खत्म हो रही है मतलब जी का मान घट रहा है, जीरो की ओर जा रहा है, तो इस तरह से आप पाएंगे कि वेट जो होगा वो क्या होने लगेगा, जीरो होने लगेगा, लेकिन मास तो यम तो जस का तस रहेगा क्योंकि जी जीरो होता है तो एम जी जीरो हो जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 28 का राइट ऑप्शन है option A, weight becomes zero but not the mass. Okay, तो कभी भी क्वेश्चन को पढ़िए तो तुरंत उसकी बेसिक थियरी दिमाग में होनी चाहिए। Question number 29, a satellite is revolving closely to earth surface with a velocity v naught, its escape velocity V E is given by. तो सबसे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि अगर कोई सैटेलाइट अर्थ के सरफेस के बहुत ही करीब है तो उसकी वेलोसिटी क्या होगी और साथ ही साथ एस्केप वेलोसिटी क्या होती है। तो आपको मालूम है V naught is equal to होता है अंडर रूट जी एच, जबकि एस्केप वेलोसिटी होता है V E is equal to under root two G H. G H sorry मैं कह रहा हूँ, यहाँ आर से हम लोग लिखते हैं रेडियस को, तो आर ही कहना उचित होगा, तो टू जी आर. तो इस तरह से आप पाएंगे कि we not और वी ई में जो रिलेशन दिख रहा है वो साफ तौर पर दिख रहा है कि वी ई कुछ और नहीं under root two times V naught है। और इस तरह से क्वेश्चन नंबर 29 का राइट ऑप्शन है वो है option C. Question number 28, acceleration due to gravity at the centre of earth is, ठीक है ना, acceleration due to gravity at the centre of earth is, पृथ्वी के केंद्र पर जो एक ग्रेविटी की वैल्यू की बात की जा रही है तो आपको मालूम होना चाहिए कि पृथ्वी के केंद्र पर ग्रेविटी क्या होती है, जीरो होता है। तो आपको क्वेश्चन नंबर 28 का राइट ऑप्शन है option C. Question number 29, mass of earth is given by the formula.
तो आपको मालूम है कि अगर पृथ्वी के मास को यम लें और उससे कोई दूसरी बॉडी लें जिसका मास स्मॉल यम हो और उन दोनों के बीच की दूरी को पृथ्वी के रेडियस के बराबर आर मान ले, तो जाहिर तौर पर आप पाएंगे कि जो उनके बीच में लगने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स है वो F is equal to minus capital G capital M small M upon R square होगा। और अगर आप जानते हैं कि force F is equal to सामान्य रूप से जो होता है एम जी होता है, तो इस तरह से एम जी को अगर कर देंगे बराबर तो स्मॉल एम कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ से कैपिटल एम का मान निकल करके आता है G capital R square upon capital G. तो इस तरह से राइट ऑप्शन जो दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 29 का वो है ऑप्शन डी। अगेन ये सॉरी ये क्वेश्चन नंबर दो बार मेरे 29 29 लिख दिया गया है। तो अगला क्वेश्चन जो मेरा है वो sound waves can propagate only in. Sound wave basically कौन सी वेव है, ये तुरंत पहला प्रश्न का पढ़ते ही दिमाग पे आना चाहिए। तो मैकेनिकल वेव्स है। अगर मैकेनिकल वेव्स है इसका मतलब है मैकेनिकल वेव्स को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। तो क्वेश्चन नंबर 29 का ऑप्शन होगा ऑप्शन ए। ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 29 का जो दिख रहा है ऑप्शन वो आपसे थोड़ा सा मैं ज़रूर कहूँगा कि यही सुधार लिया जाए ताकि ये बात स्पष्ट हो जाए कि इसका जो ऑप्शन ए होगा ये आपका ऑप्शन ए होगा, ठीक है ना। Option A is right option, okay. तो ये आपको दिमाग में होना चाहिए। Next, velocity of sound will be highest in. तो आपको मालूम है कि जिसमें डेंसिटी अधिक होगी उसमें वेलोसिटी साउंड की अधिक होगी। तो क्योंकि साउंड मैकेनिकल वेव है तो सॉलिड लिक्विड गैस वैक्यूम, तो आपको मालूम है डेंसिटी सबसे अधिक सॉलिड में होती है, तो वेलोसिटी ऑफ साउंड हाईएस्ट किसमें होगी, सॉलिड में होगी। सोनार यूजेस, तो आपको मालूम है सोनार डिवाइस का आप नाम सुने होंगे, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग इसका फुल फॉर्म होता है। तो सोनार यूजेस किसके लिए होता है, अल्ट्रासोनिक वेव्स के लिए होता है कि अल्ट्रासोनिक वेव्स के रिलेटेड है। तो सोनार किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है, अल्ट्रासोनिक वेव्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है। That is question number thirty first का जो ऑप्शन राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी। तो सोनार डिवाइस किसके लिए इस्तेमाल की जाती है, तो सोनार डिवाइस इस्तेमाल की जाती है अल्ट्रासोनिक वेव्स के लिए। तो इस तरह से हमने आज अपने यूनिट फर्स्ट के सेकंड वीडियो में अप क्वेश्चन नंबर 12 से आगे देखा और क्वेश्चन नंबर 31 तक हम लोग देख पाए। शेष अंतिम वीडियो क्वेश्चन नंबर 32 से शुरू होगा यूनिट फर्स्ट के लिए और उसको हम लोग अपने लेक्चर 3 में देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।